19 दिसंबर 2022 को बेड़ो थाना में एक प्रतिष्ठित व्यक्ति के द्वारा लेखित आवेदन दिया गया था जिसमें उन्होंने बताया था कि पिल फाई के द्वारा अपने लेटर पैट पर 10 लाख रुपए की रंगदारी मांगी जा रही है जिसके बाद वरिये पुले सधी सधीक्षक राची के में बेशानुसार पुले सधीक्षक ग्रामीर और पुले सुपाधीक्षक भैरफ के मित्रत्रों में एक तीम का गठन किया गया गठे तीम द्वारा त्वरित कारेवाही करते हुए मामले का खंडन किया गया जिसमें कुल चार अपरादियों की गिरफत एक पर्चा दिया गया है और उनसे रंगदारी की मांग की जा रही है दस लाक रुपई की उसके बाद उन्हें एक नंबर से लगातार फोन भी आते रहे जिससे पैसे की मांग की जाती रहे इसको लेकर प्रात्मिकी दर्ज की गई और ग्रामिंट पुलिस अदिक्षक के टीम को लीड कर रहे थे जिसमें की बेड़ो थाना प्रवारी भी शामिल थे उस टीम के द्वारा लगातार कारवाई की गई इसको फॉलो किया गया इमन इंट और टेक्निकल इंट का यूज किया गया जिसके माध्यम से अंतता हम लोगों ने चार अपरादियों की इस मामल परकास किया गया, चौथा वंगती जो है उसी के प्रिंटिंग परस में चैनल, प्रिंटिंग मशीन परस से यह रहे हमें कुछ इख इक्सटाध भी मिले हैं और उसके परशे में परसे लेटव हम. पानल परादिक पहले से उसके मामल की अनिख सगे मीं हैं और काफी लंबा समय जेल में ये व्यतित कर चुका है और पिछले वर्षी या जेल से छूट कर आया है दूसरे अगर हम बात करें एक व्यक्ति की तो विजय गोफ उसका नाम है उसके उपर भी पूरू से तीन मामले उसके विरुद्ध लंबित हैं दो खूंटी में और एक नगडी थाना में और तीसरे व्यक्ति के अपरादिक इतिहास के संदर्ब में भी खोजबीन की जा रही है चौथे व्यक्ति के बारे मैंने पहले आपको बताया कि ये प्रिंटिंग इसके यहां जो है वो पर्चा होता था जिसके माध्यम से ये लोग उगाही का प्रियास करते थी तो इस रं अथन द्रिष्टिया जैसा पहले भी इसका जिस प्रकार का अपरादी कितिहास रहा है यह मुल्ता अपना एक खुद का एक छोटा सा समूह बना करके भंदारी मांगने के मामलों में पहले वी जिल जा जो हुई थी कुछ अपराद कर्मी जो पुराने अपरादी हैं इनका पुराना अपरादी कितिहास भी रहा है वह कुछ अवैद हतियार के साथ विशेश गाड़ी में घूम रहे हैं इसको लेकर दिया गया और स्पी ग्रामिन उसको फॉलो कर रहे थे डीसपी कोतवाली लीड कर रहे थे टीम को और जो हिंपीडी का छोटा तालाग खेत महला का है वहां पर एक चेकिंग लगाई गई और उस चेकिंग के दारान जब सब इस गाड़ी को रोका गया और वहां पर जब कई सारे आपराधीक मामले दर्ज हैं अगर हम बात करें तो उसमें गुगुन नाम का व्यक्ति है मौहमद इम्रान उर्फ गुगुन जिसके विरुद्ध पहले से तीन मामले चल रहे हैं जिसमें एक मामला अभी हाली में इंपीडी में एक बटा तेईस दर्ज किया गया था रंगदारी का जिसमें एक दुकांदार से जाकर के रंगदारी मांग रहा था दूसरा बिलाल खान जिसके विरुद्ध दो मामले लंबित हैं तीसरा बाबु खान उर्फ बाबु जिसके विरुद्ध च्छे कांड पहले इसके विरुद्ध धंकित किये गए हैं चौथा अ असीम जिसके विरुद्ध दो मामले दर्श किये गए हैं, सात्वा मुहमद कलाम उर्फ रोहित जिसके विरुद्ध चार मामले दर्श किये गए हैं, इसमें कुल मिलाकर यहां मैंने बताया कि तीन देशी कट्टे, छे जिन्दा गोली और एक गाड़ी और तीन मोबाइल फोन बरामद हुआ है